Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, पाँच छः दिन से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाई थी, घर चली गई थी। अब मैं आ गई हूँ दोस्तों। अब डेली बेसिस पे आपको वीडियो मिलेगा। एंड जैसे कि आप MPVarg2 and UPTGTPGT, UPLTGREAD, BPSC tre4 and अन्य सभी physical education competition exam का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे विजिट कर सकते हैं और भी बिल्कुल फ्री में। एंड दोस्तों, जैसा कि मैंने यूथ कंपटीशन का प्रिपरेशन करा रही हूँ, उसका क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें से मैं शारीरिक शिक्षा का इतिहास and sports sociology, sports psychology, research in physical education करा चुकी हूँ। ये आपका एनाटॉमी और फिजियोलॉजी से क्वेश्चंस हैं, कम से कम पचास साठ को वीडियोज होंगे एनाटॉमी और फिजियोलॉजी से। तो दोस्तों डेली बेसिस से विजिट करिए, समय नष्ट न करते हुए चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। परीक्षाएं आपकी होंगी, इसलिए इंतजार न करके तैयारी करते रहिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, जीवित कोशिका की कौन सी संरचना आत्महत्या की थैली कहलाती है? Which structure of a living cell is called suicide bag? तो दोस्तों क्वेश्चंस बहुत सारे आपको यहाँ पे प्रैक्टिस किए हुए मिलेंगे, बट उसमें से मैं और क्वेश्चंस को बनाऊंगी जिससे आपको उसके बारे में डीपली जानकारी हो सके। तो जीवित कोशिका की कौन सी संरचना है जिसे आत्महत्या की थैली यानी सुसाइडल बैग कहा जाता है? तो आप सबको पता है वो है लाइसोसोम। ठीक है, लाइसोसोम्स जो होता है वो कोशिका के अंदर सफाई करने का काम करता है। लाइसोसोम्स में बहुत सारे जल अपघटक एंजाइम भरे रहते हैं। लाइसोसोम्स की खोज क्रिस्टियन डीवे ने किया था और यह झिल्लियों से ढकी हुई छोटी थैलियां होती हैं जिनमें पाचक एंजाइम भरे होते हैं। ये पाचक एंजाइम जो है प्रोटीन वसा को तोड़ता है यानी पचाता है। प्रोटीन वसा तथा केंद्रक अम्ल को अलग-अलग तोड़ देता है। और जब कोई सूक्ष्म जीव कोशिका में प्रवेश करता है तो इन्हीं पाचक एंजाइम के कारण नष्ट हो जाता है। इसीलिए इसको पाचन का बैग यानी डाइजेस्टिव बैग भी कहा जाता है। और सुसाइडल बैग क्यों कहा जाता है? क्योंकि यह जो लाइसोसोम्स होता है कोशिका के अंदर सफाई करने का कार्य करता है।
जो बैक्टीरिया को मारने का काम करता है और जो मृत कोशिकाएं हैं उनको नष्ट करने का काम करता है। और अगर पूरी कोशिका ही अनुपयोगी हो गई है तो उन सभी कोशिकाओं को भक्षण कर लेता है, नष्ट कर देता है। यानी कि जब पूरी कोशिका ही अनुपयोगी हो जाए हो जाती है तो लाइसोसोम्स जो है खुद फटकर पाचक रस यानी जो जल अपघटक एंजाइम्स होता है उसको मुक्त कर देता है, जिससे पूरी कोशिका ही नष्ट हो जाती है। इसलिए इसको आत्महत्या की थैली यानी सुसाइडल बैग कहा जाता है और इसको एटम बम भी कहा जाता है, कोशिका का एटम बम भी बोला जाता है। तो लाइसोसोम्स को हम कोशिका का डाइजेस्टिव बैग यानी कि पाचन बैग एंड कोशिका का आत्महत्या की थैली एंड कोशिका का एटम बम आदि नामों से इसको जाना जाता है। और यदि क्वेश्चन पूछेगा कि कोशिका के अंदर सफाई करने का कार्य कौन करता है तो लाइसोसोम्स करता है। एंड यदि ये भी पूछ देगा कि कोशिका के अंदर प्रोटीन और वसा को तोड़ने का कार्य कौन करता है तो लाइसोसोम्स करता है। कुछ वैज्ञानिक का मानना है कि इसके फटने से ही कोशिका विभाजन आरंभ होता है, बट ऐसा नहीं है। एंड दोस्तों अपवाद ये है कि आरबीसी में लाइसोसोम्स नहीं पाया जाता है, रेड ब्लड सेल्स में लाइसोसोम्स नहीं पाया जाता है, इसलिए वह स्प्लीन यानी कि प्लीहा में जाकर के मरता है। इसलिए स्प्लीन यानी प्लीहा को ब्लड बैंक, आरबीसी का कब्रिस्तान बोला जाता है। तो दोस्तों एक क्वेश्चन के माध्यम से मैं आपको डीपली बता रही हूँ कि पूरा अंदर तक आपको जानकारी हो जाए। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू है, जीवित कोशिका की कौन सी संरचना जैव प्रोटीन संश्लेषण के लिए जिम्मेदार है? Which structure of living cell is responsible for biological protein synthesis. तो दोस्तों प्रोटीन प्रोटीन की फैक्ट्री बोला जाता है, प्रोटीन का संश्लेषण बनाने का कार्य कौन करता है आप सबको पता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गोल्जी ऑपरेटस यह प्रोटीन को जहाँ जहाँ जरूरत होती है वहाँ पहुँचाता है, इसलिए ट्रैफिक पुलिस कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया ऊर्जा बनाता है, लाइसोसोम सफाई करने का काम करता है। यहाँ पे प्रोटीन के संश्लेषण का काम कौन करता है? राइबोसोम्स करता है। प्रोटीन के संश्लेषण का कार्य कौन करता है? तो राइबोसोम्स करता है। प्रत्येक कोशिका में हजारों राइबोसोम्स पाए जाते हैं, जो कहाँ पे होता है? जो खुरदुरे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बाहरी सतह पर बिंदुओं के आकार की तरह होती है। साइटोप्लाज्म की समस्त सतह में यानी कोशिका द्रव्य की समस्त सतह में राइबोसोम्स फैला रहता है और इसको आणविक मशीन भी बोलते हैं। राइबोसोम्स को क्या कहा जाता है? आणविक मशीन, क्योंकि क्या बनाती है? प्रोटीन बनाती है और इसलिए इसको प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है।
दोस्तों, जैसा कि पैंक्रियाज की कोशिकाओं में पाचक रस का स्त्राव करती है, इसलिए राइबोसोम्स अधिक पाया जाता है पैंक्रियाज यानी कि अग्नाशय में। और इंसुलिन जिसका उत्पादन आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस की बीटा कोशिका से होता है अग्नाशय से, इसमें भी राइबोसोम्स अधिक पाए जाते हैं। राइबोसोम्स जो है सेंडिमेंटेशन कॉफिशिएंट के आधार पर बांटा गया है, जो आकार को बताता है, जैसे कि सत्तर एस प्रकार का राइबोसोम, अस्सी एस प्रकार का राइबोसोम्स। सत्तर एस प्रकार का राइबोसोम जो छोटा होता है, प्रोकैरियोटिक होता है, जिसके बीच में केंद्रक नहीं होती है। और अस्सी एस प्रकार का जो राइबोसोम्स होता है वो बड़ा होता है, जो यूकैरियोटिक होता है, जिसमें बीच में केंद्रक होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि प्राणी कोशिका झिल्ली में पाए जाते हैं, एनिमल सेल्स मेम्ब्रेन कंटेंट्स। तो दोस्तों, जो हमारा कोशिका झिल्ली होता है, कोशिका को चारों तरफ से घेरे रहता है, अर्धपारगम्य झिल्ली होता है, जो थैलियाँ कोशिकाओं से उत्पन्न होने वाले प्रोटीन तथा अन्य पदार्थों को संचारित करता है। दोस्तों, इसके अंतर्गत सांद्रित रूप से एंजाइम्स पाए जाते हैं जो पाचन के लिए अपेक्षित होते हैं। और दोस्तों, व्यर्थ पदार्थों को जो कोशिका झिल्ली होता है, सॉरी दोस्तों, कोशिका झिल्ली को हम प्लाज्मा लेमा, कोशिका झिल्ली, प्लाज्मा झिल्ली, बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन आदि नामों से जानते हैं। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा, एक एक क्वेश्चंस बीस क्वेश्चंस हैं। अगर आप बीच में छोड़ के भागते हैं तो इसका मतलब आप डेडिकेशन नहीं है आपके अंदर, आप विस्तृत रूप से क्वेश्चंस को नहीं सुन पाते। अगर आप आधा नॉलेज लेना चाहते हैं तो आधा नॉलेज में आजकल एग्जाम निकालना मुश्किल है। तो कोशिका झिल्ली जो है कोशिका को चारों तरफ से घेरे रहती है, जो अर्धपारगम्य होती है, जो भीतरी पदार्थों को बाहरी पर्यावरण से क्या करती है, अलग करती है और संप्रेषक का कार्य भी करती है। जैसे ही इन्हें रासायनिक संदेश पहुंचता है वैसे ही यह संदेश कोशिकाओं को पहुंचा देते हैं और कोशिकाओं को बाहरी आघातों से क्या करती है, सुरक्षा करती है। और यह जो कोशिका झिल्ली होती है फास्फोलिपिड्स की बनी होती है। किसकी बनी होती है? फास्फोलिपिड्स और प्रोटीन की बनी होती है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे फास्फोलिपिड्स एंड ग्लोब्यूलर प्रोटीन, यानी कि वन और टू आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो कोशिका झिल्ली का निर्माण तीन परतों से मिलकर होता है। बाहरी और भीतरी परतें प्रोटीन द्वारा बनती हैं और मध्य वाली परत लिपिड यानी वसा के द्वारा बनती है। जो हमारी कोशिका होती है दोस्तों, वो पानी, प्रोटीन और नाभिकीय तेजाब से बनी होती है, ये भी याद रखिएगा। और जो कोशिका झिल्ली होती है दोस्तों, एक चलनी की तरह काम करती है, यानी कि कुछ पदार्थ ही अंदर जा पाते हैं, जैसे जल, ग्लूकोज, ऑक्सीजन, ठीक है, और व्यर्थ पदार्थ जो है वो अंदर नहीं जा पाते।
क्वेश्चन नंबर फोर है दोस्तों कि जोड़ों के अध्ययन को कहते हैं study of joints its cells. ये क्वेश्चन पूछा गया था यूपी टीजीटी 2021 में, जिसमें आपको ऑप्शन हिंदी में इस तरह से दिया हुआ था, आप कंफ्यूज हो जाते, लेकिन इसका अंग्रेजी वाला जो इंग्लिश वाला वर्जन है तो यहाँ पे जोड़ों का अध्ययन का आपको पता है कि आर्थोलॉजी बोला जाता है, तो यहाँ पे आर्थोलॉजी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अस्थि विज्ञान हिंदी में नहीं होगा क्योंकि अस्थि विज्ञान ऑस्टियोलॉजी जो होता है वह हड्डियों के अध्ययन को बोला जाता है, जोड़ों के अध्ययन को हम आर्थोलॉजी बोलते हैं और हड्डियों के अध्ययन को ऑस्टियोलॉजी, मांसपेशियों के अध्ययन को मायोलॉजी एंड जीव जंतुओं के अध्ययन को बायोलॉजी एंड गति के अध्ययन को किनसियोलॉजी, याद रखिएगा। एंड मानव शास्त्र विज्ञान के अध्ययन को एंथ्रोपोलॉजी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कौन सा ऊतक शरीर का संरक्षण करता है? Which tissue protects the body? दोस्तों समस्त बॉडी को प्रोटेक्ट करके रखता है आपका एपिथेलियल टिश्यू। ठीक है, चार प्रकार के टिश्यूज होते हैं, epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue and तंत्रिका यानी कि न्यूरॉन नर्वस टिश्यू। इन चारों के बारे में मैंने बताया हुआ है डिटेल में। तो जो एपिथेलियल टिश्यू होता है दोस्तों, इस शरीर का संरक्षण करता है। ये विभिन्न आकार की कोशिकाओं से बनने वाला ऊतक होता है जो शरीर के अंगों की सतह जैसे कि दीवारों को, त्वचा त्वचा के ऊपर जो बना हुआ है परत, एपिथेलियल टिश्यू ही है। तथा अंदरूनी खोखले अंग जैसे कि आमाशय, विभिन्न गुहाएं, विभिन्न नलियां, रक्तवाहिनियां आदि में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्न में कौन सा पेशी कोशिका का पावर हाउस कहलाता है? Which of the following is cells the power house of muscle cell? दोस्तों आप सबको पता है कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। किसको बोला जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को, क्योंकि ये ऊर्जा उत्पादन का मुख्य केंद्र होता है, जिसे कोशिकाओं का बिजली घर अथवा पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है, क्योंकि इन्हीं में ऑक्सी ऑक्सीकरण की क्रिया का मुख्य भाग घटित होता है एरोबिक एस्पायरेशन वायवीय श्वसन के द्वारा, जिसे क्रेब्स चक्र भी बोला जाता है। इस ऑक्सीकरण की क्रिया में adenosine triphosphate adenosine diphosphate ADP से एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट एटीपी नामक अधिक ऊर्जा वाले यौगिक का निर्माण होता है। माइटोकॉन्ड्रिया दोहरी झिल्ली से घिरा होता है, वह झिल्ली चिकनी होती है और भीतरी झिल्ली उंगलीनुमा क्रिस्टी होता है।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्न में से कौन सा जीवन का बिल्डिंग ब्लॉक कहलाता है? Which of the following is cells the building block of life. तो दोस्तों बिल्डिंग ब्लॉक कौन कहलाता है? तो हमारा Cell यानी कि कोशिका कहलाता है, क्योंकि कोशिका जीवन की सबसे छोटी इकाई होती है जिसमें विभिन्न जैविक क्रियाओं के क्रियान्वयन के लिए सभी अंग उपस्थित होते हैं। कोशिका जीवन की रचनात्मक क्रियात्मक इकाई होती है। कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर आठ है कि खाद्य अणुबंधों की ऊर्जा से बने उच्च ऊर्जा वाले यौगिकों, याद रखिएगा उच्च ऊर्जा वाले यौगिक कहा है, एडीपी से एटीपी निर्माण होता है। तो एडीपी से एटीपी उच्च ऊर्जा वाले यौगिक जो हमारी कोशिकाओं में छोड़े और रखे जाते हैं, इनमें से क्या कहा जाता है? आपने सही आंसर टिक कर दिया होगा दोस्तों, adenosine triphosphate, adenosine triphosphate, option number C. क्योंकि ये जो खाद्य अणुबंधों की उच्च ऊर्जा से बने उच्च वर्ग वाले यौगिकों को जो हमारी कोशिकाओं में छोड़े और रखे जाते हैं को हम एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट यानी एटीपी बोलते हैं। एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट या एटीपी एक कार्बनिक यौगिक होता है। इसको कोशिका की करेंसी भी बोला जाता है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर क्वेश्चन आ जाए कि कोशिका की करेंसी किसे बोला जाता है तो एटीपी को बोला जाता है। एटीपी कोशिकाओं में ऊर्जा का प्राथमिक वाहक है। यदि क्वेश्चन ये भी आ जाएगा कि कोशिकाओं में ऊर्जा का प्राथमिक वाहक कौन है तो एटीपी है, ये भी याद रखिएगा। हाइड्रोलिसिस के रूप में जाना जाने वाला पानी की मध्यस्थता प्रतिक्रिया एटीपी में रासायनिक बॉन्डों से सेलुलर प्रक्रियाओं को ईंधन देने के लिए ऊर्जा जारी करती है। तो दोस्तों ये हमारी मांसपेशियों में ऊर्जा के रूप में एकत्रित रहता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, ग्लाइकोजेनेसिस की प्रक्रिया में निम्न में से किन से ग्लूकोज का निर्माण होता है? The process of glycogenesis glucose is normal form which of the following. तो ग्लाइकोजेनेसिस की प्रक्रिया में इनमें से किससे ग्लूकोज का निर्माण होता है? तो दोस्तों यहाँ पे बी और सी यानी कि ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, ठीक है, यानी कि अमीनो अम्ल एंड वसी अम्ल। जैसे कि दोस्तों आप जानते हैं कि जो हमारे श्वसन की जो प्रक्रिया होती है तीन होती है, एक ब्रीदिंग होता है यानी कि इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन जो फेफड़ों में संपन्न होता है, उसके बाद गैसों का ट्रांसफ़र होता है, गैसों का जो आदान प्रदान होता है वो फेफड़ों के एल्वियोलाई में होता है, उसके बाद गैसों का ट्रांसफ़र होता है। तो आपको पता है कि जो ऑक्सीजन का ट्रांसफ़र होता है कोशिकाओं तक पहुंचाता है हीमोग्लोबिन, और जो कार्बन डाइऑक्साइड को वो प्लाज्मा में घुलकर कार्बोमिनो ऑक्सी के रूप में जाता है। तो यहाँ पे जो ऑक्सीजन जो है लेकर जाता है कोशिकाओं में, तो कोशिकाओं में दो प्रकार के श्वसन संपन्न होता है, ऑक्सी श्वसन और अनॉक्सी श्वसन। अनॉक्सी श्वसन जो अवायवीय श्वसन होता है वो कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है, जिसे हम ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया कहते हैं, जिसमें टू पायरुविक अम्ल का निर्माण होता है। वही टू पायरुविक अम्ल जो होता है जाता है फिर माइटोकॉन्ड्रिया में। माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीजन की उपस्थिति में ऊर्जा का अपघटन होता है, ग्लूकोज का अपघटन होता है, जिससे छत्तीस एटीपी का निर्माण होता है। तो इस प्रकार एक ग्लूकोज के जारण से अड़तीस एटीपी का निर्माण होता है। दो एटीपी आपका ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया अवायवीय श्वसन यानी कि अनाक्सी श्वसन में होता है कोशिका द्रव्य में, और छत्तीस एटीपी का निर्माण आपका क्रेब्स चक्र यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया में बनता है। तो ये एटीपी फिर माइटोकॉन्ड्रिया जहाँ जहाँ ऊर्जा की आवश्यकता होती है वहाँ वहाँ प्रोवाइड कराता है। तो यहाँ पे जो ग्लाइकोजेनेसिस प्रक्रिया होती है, अवायवीय श्वसन होता है, अनाक्सी श्वसन जो होता है, इसमें जो है ग्लूको ग्लाइकोलाइसिस की प्रक्रिया में ग्लूकोज का जो निर्माण होता है अमीनो अम्ल और वसीय अम्ल से होता है। ठीक है, तो जो ग्लाइकोजेनेसिस या ग्लाइको अपघटन श्वसन की प्रथम अवस्था होती है जो कोशिका द्रव्य में होती है। इस क्रिया में ग्लूकोज का आंशिक ऑक्सीकरण होता है, याद रखिएगा। पूर्ण ऑक्सीकरण आपका माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, जिसके फलस्वरूप ग्लूकोज के एक अणु से टू पायरुविक अम्ल बनते हैं और प्रत्येक चरण में विशिष्ट एंजाइम उत्प्रेरक का कार्य करते हैं। इस क्रिया को ईएमपी पेथवे भी कहा जाता है, याद रखिएगा। इसमें ग्लूकोज में संचित ऊर्जा का चार परसेंट भाग मुक्त होकर एनएडीएच में चली जाती है तथा चौरानवे परसेंट ऊर्जा पायरुविक अम्ल में संचित हो जाती है। ग्लाइकोजेनेसिस की अभिक्रिया कोशिका द्रव में संपन्न होती है, जबकि क्रेब्स चक्र या साइट्रिक एसिड चक्र माइटोकॉन्ड्रिया में मैट्रिक्स में संपन्न होती है। तो दोस्तों मैं डीपली एक एक क्वेश्चंस को मैं डिटेल में बता रही हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, मानव रक्त में प्लाज्मा का परसेंटेज कितना होता है? आप सबको पता है जो हमारा ब्लड होता है उसको दो भागों में बांटा गया है, प्लाज्मा एंड ब्लड सेल्स यानी रक्त कणिका। प्लाज्मा जो है द्रवीय भाग होता है और जो ब्लड सेल्स होता है वो कठोर भाग होता है। प्लाज्मा रक्त में प्लाज्मा जो है रक्त का पचपन परसेंट भाग होता है। कितना होता है? पचपन परसेंट भाग, जबकि ब्लड सेल्स जो होता है वह पैंतालीस परसेंट भाग होता है। प्लाज्मा ब्लड सेल्स में आपका आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स आता है और प्लाज्मा में आपका प्लाज्मा हल्के पीले रंग का क्षारीय द्रव होता है। प्रोटीन की उपस्थिति के कारण जो है अर्ध तरल चिपचिपा सा बना होता है प्लाज्मा। प्लाज्मा में नब्बे परसेंट वाटर यानी पानी एंड आठ percent protein and zero point nine percent नमक एंड जीरो पॉइंट वन परसेंट कार्बनिक पदार्थ होते हैं।
प्लाज्मा में और भी पदार्थ पाए जाते हैं जैसे oxygen, carbon dioxide, enzyme, antigen आदि। प्लाज्मा का कार्य क्या होता है दोस्तों? प्लाज्मा जो है पोषक तत्व जैसे कि नमक, ग्लूकोज एंड अमीनो अम्ल को ऊतकों तक पहुंचाता है और ऊतकों से जो बेकार पदार्थ होता है जैसे कि urea, uric acid, ammonia, lactic acid, CO2 को बाहर निकालने का कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, रक्तवाहिनी के किस हिस्से में रक्त के बहाव की गति सबसे कम होती है? Which part of the heart conduct conduit has the lowest speed of blood flow. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं जो बायां निलय होता है यानी लेफ्ट वेंट्रिकल होता है, वहाँ से शुद्ध रक्त जब वेंट्रिकल कंट्रैक्ट होती है बायां बायां वेंट्रिकल, तो वहाँ से कंट्रैक्ट होती है तो एरोटिक एरोटिक वाल्व के रास्ते महाधमनी यानी एरोटा में जाती है और एरोटा की कई शाखाएं निकलती हैं जिसे हम धमनी कहते हैं, आर्टरी कहते हैं। उसके बाद आर्टरी भी कई शाखाओं में बढ़ जाती है जिसे हम कहते हैं केशिका, कैपिलरी। तो यहाँ पे जैसे जैसे पतली होती जाती हैं तो उसकी रक्त बहाव की जो गति होती है वो कम होती जाती है। तो रक्त बहाव की गति किसमें सबसे कम होगी दोस्तों? तो आपको होगी केशिकाओं यानी कि कैपिलरीज में। क्वेश्चन नंबर बारह है, कौन सी कोशिकाएं हमको सूक्ष्म जीवों से बचाती हैं? तो दोस्तों सूक्ष्म जीवों से इम्यूनिटी सिस्टम प्रदान करता है। Which cells protect for us from micro organism. तो दोस्तों सूक्ष्म जीवों से बचाता है हमारा डब्ल्यूबीसी यानी कि व्हाइट ब्लड सेल, श्वेत रक्त कणिका। यहाँ पे डब्ल्यूबीसी श्वेत रक्त कणिका कहीं दिया नहीं है। एरिथ्रोसाइट आपका आरबीसी को कहते हैं, लाल कोशिका आरबीसी को कहते हैं, दोनों नहीं होगा, उपरोक्त में सभी भी नहीं होगा। तो आपको आसानी से इस क्वेश्चन का आंसर नहीं भी जानते रहेंगे तो ढूंढ लेंगे। यहाँ पे हो जाएगा न्यूट्रोफिल, जो सूक्ष्म जीवों से बचाती है, क्योंकि जो डब्ल्यूबीसी होता है वो दो प्रकार का होता है, ग्रेनुलोसाइट एंड अग्रेनुलोसाइट। ग्रेनुलोसाइट यानी कणिका युक्त, अग्रेनुलोसाइट यानी कि कणिका विहीन। जो ग्रेनुलोसाइट होता है वो तीन प्रकार का होता है, न्यूट्रोफिल्स, बेसोफिल्स, इओसिनोफिल्स। जो न्यूट्रोफिल्स होता है वो साठ से सत्तर परसेंट भाग बनाता है, जो बैक्टीरिया से रक्षा करता है, सूक्ष्म जीवों से रक्षा करता है। और जो बेसोफिल्स होता है वो एक से दो परसेंट होता है, जो संख्या बढ़ने से गंभीर रोग हो जाता है, कार्बन आदि सूक्ष्म कणों का अंतर्ग्रह करता है। जो इओसिनोफिल्स होता है तीन से चार परसेंट होता है। इओसिनोफिल्स का प्रयोग एलर्जी रोगों का पता लगाने के लिए होता है। इओसिनोफिल्स की अगर संख्या बढ़ जाती है तो एलर्जी हो जाता है। इसकी संख्या बढ़ने से अस्थमा, इओसिनोफिलिया आदि रोग हो जाते हैं। इओसिनोफिल्स जो होता है एंटीजन एंटीबॉडीज प्रक्रिया के फलस्वरूप बने कणों का परिग्रहण करता है।
दूसरा प्रकार होता है डब्ल्यूबीसी का अग्रेनुलोसाइट, कणिका विहीन, जिसमें दो होते हैं, मोनोसाइट एंड लिम्फोसाइट। जो मोनोसाइट्स होता है वो पाँच परसेंट पाया जाता है डब्ल्यूबीसी का, और सबसे बड़ी डब्ल्यूबीसी कोशिका होती है मोनोसाइट्स। मोनोसाइट्स आकार में सबसे बड़ी, जिसके कारण यह दूर दूर तक बिना किसी अवरोध के भ्रमण करती है और जीवाणुओं का भक्षण करने का काम करती है। कौन? मोनोसाइट्स। लिम्फोसाइट्स जो होता है वो डब्ल्यूबीसी का पच्चीस परसेंट होता है। लिम्फोसाइट्स जो होता है सबसे छोटी डब्ल्यूबीसी कोशिका होती है और इसकी उत्पत्ति lymph gland, spleen, liver and lymphatic tissue and bone marrow में होता है। और लिम्फोसाइट्स जो होता है इसका निर्माण लसिका गांठें यानी कि लिम्फ ग्लैंड में होता है। दोस्तों लिम्फोसाइट दो प्रकार का होता है, डी लिम्फोसाइट, टी लिम्फोसाइट। जो टी लिम्फोसाइट होता है वो बैक्टीरिया को मारने का काम करता है, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा बैक्टीरिया की पहचान यानी रक्षा करने का काम करता है एंटीबॉडीज, फिर बैक्टीरिया को मारने का काम करता है टी लिम्फोसाइट, बैक्टीरिया को खाने का, भक्षण करने का काम करता है मोनोसाइट्स। ठीक है, और सूक्ष्म जीवों से बचाता कौन है? न्यूट्रोफिल्स, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि एक मिश्रण जो सभी जीवित कोशिकाओं में पाया जाता है और ऊर्जा परिवर्तनों में मुख्य भूमिका निभाता है उसे हम क्या कहते हैं? दोस्तों आपने सही आंसर टिक कर दिया होगा, तो उसे हम कहते हैं एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। एटीपी जो है एक कार्बनिक यौगिक है। कार्बन के रासायनिक यौगिकों को कार्बनिक यौगिक कहते हैं। एटीपी जो है एटीपी मिश्रण सभी जीवित कोशिकाओं में पाया जाता है और ऊर्जा परिवर्तनों में मुख्य भूमिका निभाता है, अर्थात यह सभी जीवों की कोशिका में ऊर्जा का वाहक एवं संग्राहक होता है। दोस्तों जैसे कि हम कार्बोहाइड्रेट लिए, हमारे बॉडी में जाकर के वो कन्वर्ट हो गया ग्लूकोज में, उस ग्लूकोज का जो है ऑक्सीजन की उपस्थिति में माइटोकॉन्ड्रिया में जो है ग्लूकोज का अपघटन करके ऑक्सीकरण करके एटीपी मतलब ऊर्जा का निर्माण किया गया, उच्च ऊर्जा का। जो हम कार्य करते हैं तो उसी ऊर्जा एटीपी का उपयोग हम करते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, शरीर क्रिया विज्ञान में अध्ययन किया जाता है। तो दोस्तों शरीर क्रिया विज्ञान यानी फंक्शंस की जहाँ बात करेगा वहाँ फिजियोलॉजी यानी कि शरीर क्रिया विज्ञान होगा, और जहाँ स्ट्रक्चर की बात करेगा बॉडी स्ट्रक्चर की संरचना की, वहाँ एनाटॉमी होगा, शरीर रचना विज्ञान। तो शरीर क्रिया विज्ञान फंक्शंस है, सभी बॉडी सभी अंगों के कार्यों का अध्ययन किया जाता है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा मानव शरीर के सभी अंगों की क्रियाओं का अध्ययन।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि मानव शरीर के किस कोशिकाओं को ट्रैफिक पुलिस के नाम से जाना जाता है? Which organelles of human body is known as traffic police. तो दोस्तों ट्रैफिक पुलिस के नाम से जाना जाता है आपको किसको? गोल्जी काय को। ट्रैफिक पुलिस के नाम से जाना जाता है आपको गोल्जी काय को। तो यहाँ पे आपका गोल्जी काय आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि गोल्जी काय जो कोशिका का यातायात प्रबंधक ट्रैफिक पुलिस के नाम से जाना जाता है। इसकी खोज कैमिलो गोल्जी ने किया था उन्नीस सौ अंठानवे में, अठारह सौ अंठानवे में सॉरी। जो है गोल्जी काय नाभिक यानी केंद्रक के निकट होती है और इसके अंतर्गत बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं जो प्रो, प्रो, पाचन के लिए अपेक्षित होते हैं। यह परिवहन का कार्य होता है, जहाँ जहाँ प्रोटीन की कम जरूरत होती है वहाँ से प्रोटीन को उठाकर जिस अंग को ज़्यादा ज़रूरत होती है उसको दे देता है, या व्यर्थ पदार्थों को बाहर भी निकालता है, पूरी बॉडी को बैलेंस करके रखता है, कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण भी करता है। आरबीसी में नहीं पाया जाता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, दो जेड लाइनों के मध्य की दूरी को क्या कहते हैं? The distance between two Z line is called. तो दोस्तों दो जेड लाइनों के बीच की दूरी को हम क्या कहते हैं? तो जैसे कि आप मसल्स जो होती हैं वह तीन प्रकार की होती है, cardiac muscles, skeletal muscles and smooth muscles. जो हमारा स्केलेटल कंकाल मांसपेशियां होती हैं उसमें दो प्रकार के तंतु पाए जाते हैं, एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट। एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं दो जेड लाइनों के बीच की दूरी को हम कहते हैं सार्कोमेयर। क्या कहते हैं? सार्कोमेयर। कहते कैसे हैं यहाँ पे हम थोड़ा सा आपको बताते हैं। जो आपका ए है बीच वाला लाइन, ये मायोसिन है, और जो ये पतला लाइन है ये आपका एक्टिन है, ठीक है, ये एक्टिन हो गया। मायोसिन जो है मोटा फिलामेंट होता है, और एक्टिन की ही एक परत होती है जो कोशिका को घेरे रहती है, जिसे हम जेड लाइन कहते हैं, ठीक है, ये जेड लाइन है। और इसमें भी बहुत सारे बैंड होते हैं। ये जो हमारा है एम लाइन है बीच में, हम इसको एच जोन भी कहते हैं। और यहाँ पे जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक जिसमें एक्टिन और मायोसिन दोनों उपस्थित होते हैं, ए बैंड बोला जाता है, ठीक है। और यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका जो है आई बैंड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आई बैंड जिसमें सिर्फ एक्टिन फिलामेंट प्रेजेंट होता है, ए बैंड जहां एक्टिन और मायोसिन दोनों प्रेजेंट होते हैं, और एच बैंड जो सिर्फ मायोसिन में प्रेजेंट होता है, और, और यही यह जोन होता है जहां पर मसल्स जो है कॉन्ट्रैक्ट होती है और यह संकुचन के समय गायब हो जाती है, एच जोन। और एम लाइन बीच में केवल मायोसिन प्रेजेंट होता है जिसे रेड लाइन कट करती है। और जेड लाइन क्या होता है, एक्टिन के को बीच में से एक जिग जैग लाइन, एक्टिन की ही लाइन कट कर रही है जिसे हम जिग जैग लाइन कहते हैं या जेड लाइन कहते हैं। और दो जेड लाइनों के बीच जो एक्टिन और मायोसिन का स्थान होता है उसे हम सार्कोमियर कहते हैं। संकुचन के समय दो जेड लाइन एक दूसरे के पास आ जाते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार जो है सार्कोमियर जो होता है पेशी के संकुचन की इकाई होता है, जो कि मायोफाइब्रिल जो होता है पेशी का कार्यात्मक इकाई होता है। तो दो जेड लाइन के बीच जो पोर्शन होता है एक्टिन और मायोसिन उसे हम सार्कोमियर कहते हैं, क्योंकि एक्टिन के मायोसिन पर फिसलने पर मसल्स जो है हमारा कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो थोड़ा सा इसको मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ दोस्तों। संकुचन के समय जेड जोन आपस में पास आ जाते हैं, एक्टिन फिलामेंट एक दूसरे के पास आ जाते हैं, जेड जोन जो है गायब हो जाता है जहाँ पे मसल्स जो है वो कॉन्ट्रैक्ट होता है। मोमेंट एक्टिन में होता है दोस्तों, मायोसिन में मोमेंट नहीं होता है, वो गति नहीं करती। कौन गति कर रहा है? एक्टिन। एक्टिन जो है अब मोमेंट करा कौन रहा है? वो मायोसिन करा रहा है, क्योंकि मायोसिन में हेड होते हैं, क्योंकि मायोसिन में हेड होता है जो एक्टिन को अपनी तरफ क्या करता है, खींचता है। एक्टिन में प्रॉपर साइट होता है, गैप होता है, जिसमें मायोसिन हेड जो है हेड अटैच हो जाता है, तब मायोसिन एक्टिन को अपनी तरफ पुल करता है यानी खींचता है, जिससे एक्टिन जो है अंदर आ जाती है। और जब मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट नहीं होना होता है, रिलैक्सेशन मोड में होता है, तो जहाँ मायोसिन हेड अटैच होता है वहाँ ट्रोपोमायोसिन अटैच हो जाता है, जिससे मायोसिन एक्टिन को अपनी तरफ नहीं खींच पाता। एडीपी एंड पीआई पहले से ही मायोसिन से अटैच होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो पेशी में प्रोटीन कौन से होते हैं? एक्टिन, मायोसिन और टाइटिन, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, कोशिका का नियंत्रण केंद्र किसे कहते हैं? दोस्तों आप सबको पता है कोशिका का नियंत्रण केंद्र किसे कहते हैं, तो न्यूक्लियस को बोला जाता है, यानी कि केंद्रक को, जिसकी खोज रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में किया था, जो कोशिकाओं के कार्य को नियंत्रित करती है तथा कोशिका के दोबारा उत्पत्ति के कार्य को भी संपादित करती है।
जंतु कोशिका में कोशिका के भीतर सबसे बड़ा अंग होता है न्यूक्लियस यानी कि केंद्रक। माइक्रोस्कोप से देखने पर दोस्तों ये अंडाकार केंद्रक में निम्न संरचनाएं होती हैं, जिसमें केंद्रक होता है, केंद्रक झिल्ली होता है। दोस्तों केंद्रक के अंदर द्रव्य भरा रहता है जिसको न्यूक्लियोप्लाज्म केंद्रक द्रव्य कहते हैं। इसी केंद्रक के अंदर द्रव्य में अंदर बारीक धागों का एक जाल जैसी संरचना होती है जिसे हम क्रोमेटिन जालिका कहते हैं, जो डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है। नई कोशिका के विभाजन यानी नई कोशिका बनने के दौरान क्रोमेटिन जो है, जो डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है, वो लंबे सूत्रों में बदल जाता है। इन्हीं लंबे सूत्रों को हम गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम्स कहते हैं। इन गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम्स को दो भागों में बांटा गया है। इन जालिका को पहला है गुणसूत्र यानी कि क्रोमोसोम और दूसरा है न्यूक्लियोओली यानी कि नाभिकीय। जो गुणसूत्र होता है वो लंबे धागे की तरह होता है। मनुष्यों में पुरुष और महिला की कोशिका में तेईस जोड़े गुणसूत्र यानी छियालीस गुणसूत्र होते हैं, जिस जिन डीएनए यानी डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड से तथा प्रोटीन से बना होता है। डीएनए से जीन का निर्माण होता है जो अनुवांशिक की मूल इकाई होती है। ये व्यक्ति में के अनुवांशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक ले जाते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि प्लाज्मा में कितने परसेंट पानी होता है दोस्तों? तो आप सबको पता है नब्बे परसेंट पानी होता है, आठ परसेंट प्रोटीन होता है। प्लाज्मा में नब्बे परसेंट पानी होता है और आठ परसेंट प्रोटीन होता है। तो याद रखिएगा प्लाज्मा में नब्बे परसेंट पानी और आठ परसेंट प्रोटीन होता है। आपके प्रोटीन में जो है आपका ये एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूलिन, प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, ऊतक कहते हैं। तो दोस्तों आप सबको पता है कि ऊतक जो है कोशिका ही होता है, बट जो कोशिका समान रचना समान कार्य करते हैं उसको अलग नाम दे दिया गया है टिश्यू यानी कि ऊतक। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा समान रचना और समान कार्य करने वाली कोशिकाओं के समूह को हम क्या कहते हैं, ऊतक कहते हैं। और ये दोस्तों चार प्रकार का होता है, epithelial tissue, muscular tissue, nervous tissue and connective tissue. And इन सब के बारे में मैंने अलग अलग बताया हुआ है दोस्तों। एनाटॉमी फिजियोलॉजी के Playlist में जाइए, थ्योरी सेशन पढ़िए। एंड ऊतक कोशिकाएं संरचना और कार्य में भिन्न हो सकती हैं, लेकिन उत्पत्ति में सदैव समान होती हैं। ऊतक शब्द को सर्वप्रथम बायलार्ट ने दिया था। ऊतकों का अध्ययन हिस्टोलॉजी कहलाता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन है कि हमारा शरीर असंख्य छोटी जीवित इकाइयों का बना होता है, जिन्हें क्या कहते हैं। Our body is made of innumerable small living units, what are they called. तो दोस्तों इसे हम कहते हैं कोशिका यानी कि Cell.
कोशिका यानी Cell के अध्ययन को साइटोलॉजी कहा जाता है। हमारे शरीर की सबसे छोटी और मूलभूत इकाई होती है। इसे खुली आंखों से नहीं देख सकते। इसकी खोज रॉबर्ट हुक ने, यानी कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ में किया था। कोशिका के केंद्र बिंदु को न्यूक्लियस कहा जाता है और न्यूक्लियस की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने अठारह सौ इकतीस में किया था। मानव कोशिकाएं पानी, प्रोटीन, अनाभिकीय तेजाब से युक्त मूल बनी होती है। दोस्तों याद रखिएगा, मानव कोशिकाएं पानी, प्रोटीन, अनाभिकीय तेजाब से युक्त होती हैं, जो मूलभूत अथवा सबसे छोटी इकाई अथवा जीवित वस्तु का एक भाग होती है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में बीस MCQ क्वेश्चंस। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चंस में आपको डाउट होगा कमेंट में ज़रूर बताइए, हम सब मिलकर के डाउट को क्लियर करेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे। दोस्तों इसी प्रकार डेली बेसिस पर आप प्रैक्टिस कीजिए, आपको किसी भी क्वेश्चन पे कोई दिक्कत नहीं होगा, आपका एग्जाम हंड्रेड परसेंट क्लियर होगा जब मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।